नमस्कार दोस्तों, मैं अपने YouTube channel Indian knowledge पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको नौ चिरंजीव के विषय में बताऊंगा जो हजारों सालों से अजर और अमर हैं और धरती पर कहीं न कहीं विद्यमान हैं। उसमें सर्वप्रथम हनुमान जी। हनुमान जी भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्र और पवन देवता के औरस पुत्र भी कहे जाते हैं, इसलिए इनका नाम पवन पुत्र हनुमान भी है। हनुमान जी श्री रामायण में भगवान श्री राम की अनंत भक्त और भगवान श्री राम की सहायता की थी और महाभारत में भी ये युद्ध में पांडवों के साथ में भगवान श्री कृष्ण के रथ के ऊपर ध्वजा के रूप में विद्यमान थे। इनको ने माता सीता ने अजर अमर होने का वरदान दिया था, तभी से हनुमान जी अमर हो गए थे। दूसरे नंबर पे आते हैं अश्वत्थामा। अश्वत्थामा गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र थे और अश्वत्थामा के मस्तक में अमर मणि थी। जब इन्होंने महाभारत काल में पांडवों के पांचों पुत्रों का वध किया था तो भगवान श्री कृष्ण ने इनके माथे की मणि को निकलवा लिया था और इनको श्राप दिया था कि आप कलयुग में दस हज़ार वर्ष तक इधर उधर भटकते रहेंगे और पीड़ा से, इसलिए पीड़ा से युक्त होकर के ये पृथ्वी पर कहीं न कहीं भटक रहे हैं, कहीं कहीं मध्य प्रदेश के जंगलों में दिख भी जाते हैं। तीसरे हैं मार्कंडेय ऋषि। मार्कंडेय ऋषि ने महामृत्युंजय तप किया था और भगवान को प्रसन्न किया था और यमराज को भी झुकने पर मजबूर कर दिया था। चौथे नंबर पे हैं परशुराम जी। परशुराम जी वैसे तो हनुमान जी से भी पहले के अमर हैं। परशुराम जी भगवान विष्णु के छठे अवतार भी कहे जाते हैं। इन्होंने धरती से 21 बार धरती को क्षत्रिय विहीन कर दिया था और ब्राह्मणों को दान कर दिया था। इनके पिता जमदग्नि थे। पांचवें नंबर पे हैं कृपाचार्य। कृपाचार्य अश्वत्थामा के मामा थे। कृपाचार्य एक बहुत बड़े योद्धा भी थे और परम ज्ञानी भी थे, तपस्वी भी थे। वो भी अमर हैं। वो भी धरती पे कहीं न कहीं किसी रूप में विद्यमान हैं। ये महाभारत में कौरवों के तरफ से युद्ध किए थे। छठे हैं विभीषण। इन्हें ब्रह्मा जी ने चिरंजीव होने का वरदान दिया था और भगवान श्री राम की अनंत भक्ति दी थी। विभीषण जी ने भी राम और रावण के युद्ध में इनकी सहायता की थी। सातवें हैं महर्षि वेदव्यास। महर्षि वेदव्यास समस्त वेद पुराण और शास्त्रों के रचयिता हैं। इन्होंने हिंदू धर्म को संगठित किया और हर जगह उनका प्रचार और प्रसार किया था। तो महर्षि वेदव्यास भी अमर हैं। आठवें हैं राजा बलि। ये महान दानी थे। इन्होंने भगवान वामन देव को दो लोग दान कर दिए थे। तीसरा पग के लिए अपने सिर को नपवा दिया था। इस तरह सब कुछ दान करके ये महान बन गए थे, इसलिए भगवान विष्णु ने इनको अमर कर दिया। और नौवे हैं कलयुग में आल्हा, जो माँ मैहर देवी माँ शारदा के परम भक्त थे। इन्होंने माँ शारदा का घोर तप किया था। माँ शारदा ने इनको अमर कर दिया था, जो कि माँ शारदा मध्य प्रदेश में माँ शारदा का मंदिर है। सर्वप्रथम पूजा आज भी ये करते हैं, ऐसी मान्यता है, और वहाँ पे प्रमाण भी इनके मौजूद होते हैं डेली। तो ये थे नौ चिरंजीव जिनका वर्णन आपको नहीं मिलेगा। सब लोग आठ ही बताते हैं, लेकिन नौवें भी कलयुग में अमर हुए थे, जो आल्हा हैं। तो दोस्तों, यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।